क्ले को रोल करेंगे हम, थोड़ा पतला ही रखेंगे, बहुत मोटा नहीं रखना है हमने, ठीक है, यहाँ से मैं कट कर लेती हूँ, इसको मैं थोड़ा सा और पतला करूँगी, जब वह गीला होता है, तो पूरा ध्यान से उसको रखना है, यह देखिए, यह मैंने रोल कर लिया, अब मैं क्या करूँगी, इसको बीच में से हाफ किया मैंने, ठीक, और इसको मैं ट्विस्ट कर दूँगी, ट्विस्ट किया, ठीक, ट्विस्ट करके, अब यह हमारी थोटी सी ही जगह है तो हम इसको ट्विस्ट करके डबल कर लेंगे, क्योंकि वहाँ पर हमारी यह जो ट्विस्टेड रोब है, यह डबल है, इस तरह से, ठीक है, हम यह डबल रोब यहाँ पर लगा, स्टिक करेंग यह रिखी यहांपर ठीक है इसको मैं यहांपर लगा देगी जहांसे हम ने यह leaf modi थी ना वहां से ठीक है अब मैं यहांपर यह रिखी इस तरह से place करदू specifically इसको यहांसे knife के साथ आप इसको यहांसे थोड़ा सा प्रेस कर देना ठीक है थोड़ा से इन में गैप रखना और यहां से जो एक्स्टर उसको हम रिमोव करतेंगे ठीक है और इसको अच्छे से हमने स्टिक करना साथ आप यह देखें ठीक है अब यह डबल तो हमारी यह बन गी यह जो डबल बनी रही थी न यह यह तो बन गी ठीक है अब इसके पर यह रखेंगे और साइड्स पर यहां से निकाल लेंगे उसी तरह से हम फिर से रोल करेंगे क्ले को गैसे ही जैसे अभी हमने किया था अभी हमने क्ले को रोल किया था न जैसे हम फिर से करेंगे उसी तर ऐसी मैंने कट कर लिया, ठीक है, ट्विस्ट करेंगे फिर से हम, ट्विस्ट किया ये, ठीक है, अब मैं इसको एक round shape दे रही हूँ, ट्विस्ट करते हुए, हम इसको एक round shape देंगे, उपर लगाने के लिए, ठीक है, अब ये हमारा जो twisted है, पार्ट ये इसके उपर रखा हुआ, ठीक है, तो अब हम क्या गरेंगे, फैबिकॉर लगाएंगे, यहाँ side पर थोड़ा सा, ठीक है, और इसके उपर हम अपने, इस पार्ट को रखतेंगे, side से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे, ताकि बीच में से उठा हुआ बने, ठीक, अब हमने करना है, ये, ये चीज, ठीक है, अब इसके लिए हम फिर से, इसको dry होने देना कर ले, ठीक है आपने, आप जल्दबाजी मत करना, इसमें, इसको हम फिर से, रोल करेंगे, यहां से थोड़ा सा पतला हो गया, यहां से थोड़ी पतली होगी, तो मैं यहां से इसके उपर ही दुबारा से रखके, इसको इस तरह से कटूँगे, ठीक है, इसको, अब मैं कठी ही थोड़ी बना रही हूँ, इसको फिर से उसी तरीके से, जैसे अभी हमने बाकी ट्विस्ट की है, वैसी हम ट्विस्ट करेंगे, यहां की, ठीक है, अब हमने ट्विस्ट करते हैं, हम यहां पर लगाएंगे, यहां से हमारी यह निकल रही है, एक जारे इधर को, और एक जारे नीचे को, ठीक है, एक इधर को और एक नीचे को, पहले हम यह उपर वाला यहां पर रखेंगे, यह देखो, इसको अच्छे से साथ में अटैज करना है, और इसको हम यहां पर लाकर करके, कट कर दीए, लेकिन इसको हम एक बर हाथ से, दुबारा से प्रिस्ट कर देंगे, ठीक, इसी तरह से हम यह नीचे वाला करेंगे, यहां पर लगाएंगे उसके साथ ही, ठीक है, ट्विस्ट करते हुए, यह देखो, मैं यहीं पर ही कर रहे ही ट्विस्ट है, क्योंकि नहीं तो यह तूटता है, जितना मुझे चाहिए था मैंने रख लिया, बाकी मैंने उता लाग दिया, यह देखिए, और यहां से मैं इसको इसके साथ अटाच करते हूँगे, दोनों रसियां एक ही जगा से निकल रहे हैं, ठीक, अब यह रह गया हमारा उपर बाला, यह पार, फिर से हम क्या करेंगे, क्ले लेंगे, फोड़ा सा वैसलीन लगाके, क्योंकि अब मै नया क्ले निकाल दूए, तो मुझे नीड करना है, क्ले लिया मैंने, ठीक है, इसको अच्छे से नीड करेंगे हम, फिर से रोल करेंगे, इतने की जरूरत नहीं है, जितना हम ही जरूरत है, हम उतना ही रोल करेंगे, ठीक है, फिर से रोल करेंगे, इसको, अब थोड़ा सा लंबाव नाएंगे क्योंकि हमें यूँ उपर से गुमा के लाना है ना तो ये जो हमने twist करना पाथ ये थोड़ा सा हम लंबाव नाएंगे पहले हम इसको रोल करेंगे इच्छे से ठीक है जोल कर लिया हमने थोड़ा लंबा रोल कर लिया अब इसको मैं डबल करके twisting स्टार्ट करूँगी ठीक है twist में क्या करूँगी साथ साथ करूँगी लगाते हुए है ना तो हम इसको यह देखिए इसको अब हम यहां से निकल रहा है यह जो हमने सरकल लगाया ना इसके उपर से यह जाके इस तरह से ऐसे इस तरह से ठीक है यह शेप में तो हम क्या करेंगे यह देखिए क्या कर दियुक्त है परले हम इसको ट्विस्ट कर लेंगे यहां रखेंगे जहां से हमने अटैच करना है और जिस तरफ को लगाना है वहां पर ट्विस्ट करते हुए हम इसको यहां से हम एक्स्टा जो है उसको कट करते है थोड़ा सा यह इस शेट में लगा हुआ हलका से इसको प्रेस करते है ठीक है यह क्लियर हो गया होगा ठीक अब हम इसके बाद जो नेक्स्ट करेंगे वह करेंगे वह नेक्स सेशन में करेंगे आप पर इतना कंप्लीट कर लीजिए फिर हम और यह भी ड्राइ हो जाए मेरा ताके यह बार बार निल रहा है फिर हम नेक्स सेशन में कर्टन करेंगे तिल देन ओके बाई एब्रिवान बाई बाई